A very good evening, स्वागत है आप सबका आज के सेशन में। आज हम लोग वापस अपनी सीरीज को कंटिन्यू करते हैं और animalhusbandry की कहानी को बढ़ाते हैं आगे। तो animalhusbandry में सबसे पहले आज हम देखेंगे भाई शीप की ब्रीड के रिगार्डिंग, जो शीप्स हैं उनकी एक्जोटिक ब्रीड, एक्जोटिक मतलब जो फॉरेन की ब्रीड है, सबसे पहले हम उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Where was the rainbow bullet breed was develop? भाई कहना चाह रहा है कि रेनबो बुलेट नाम की जो शीप की ब्रीड है उसको कौन सी कंट्री के अंदर डेवलप किया गया था? स्पेन के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, फ्रांस के अंदर या फिर इंग्लैंड के अंदर। ठीक है, अब देखो हमारा जो फोकस होगा इस इस सेशन के बाद, आज इस सेशन के बाद Hoticulture पे हम थोड़ा फोकस करेंगे, प्लांट ब्रीडिंग पे हम थोड़ा फोकस करेंगे और हम फोकस करेंगे soil science पे। ठीक है, तीन सब्जेक्ट पे हमारा फोकस रहेगा, तीन सब्जेक्ट का हम लोग रिवीजन करेंगे। तो जल्दी से भाई आंसर करो कि रेनबो बुलेट ब्रीड कहाँ डेवलप करी गई है। देखो अगर हम बात करें मरीनो ब्रीड की, मरीनो का नाम तो भाई हर किसी ने सुना होगा, है ना, क्योंकि भाई merino is one of the best breed, one of the नहीं, merino is the best breed of sheep. सबसे बढ़िया ब्रीड है शीप की कौन सी? मरीनो, जो होगी स्पेन के अंदर। ठीक है, और one of the first cross आप कह सकते हो भाई मरीनो इतनी अच्छी ब्रीड है। अब अलग अलग देश हैं वो अपनी शीप के साथ उसको क्रॉस कराने लगे कि उनकी कंट्री के हिसाब से भी अच्छी अच्छी शीप्स बन जाए। तो जो फर्स्ट आप कह सकते हो one of the first cross है वही था आपका रेनबो बुलेट। आप कह सकते हो कि मरीनो का जो वन ऑफ the first बहुत पहले क्रॉस बनाया गया वही है क्या, रेनबो बुलेट। इसलिए उसको उस कंट्री का मरीनो भी कहा जाता है, मरीनो ऑफ फ्रांस। ठीक है, क्यों? क्योंकि रेनबो बुलेट जो है वो आपका फ्रांस के अंदर इसको बनाया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे देखो भाई exotic breed, C option is absolutely correct. तो ये है आपका मरीनो, देख रहे हैं ना भाई कितना ज़्यादा वूल प्रोडक्शन है इसका, तो आपको मरीनो अच्छा से पता होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा वूल प्रोडक्शन है। And best fine wool breed, सबसे बढ़िया जो वूल की ब्रीड है that is merino in the entire world. ठीक, उसके बाद देखो भाई रेनबो बुलेट, ये दिख रहा है रेनबो बुलेट, ये रहा रेनबो बुलेट, और फिर इसका यहाँ पे वूल क्या किया गया है, रिमूव कर दिया है। ठीक है, तो हमने बोल दिया ये फ्रेंच ब्रीड है और इसको फ्रेंच मरीनो भी कहा जाता है। और कहाँ डेवलप करी गई है ये? फ्रांस के अंदर इसको डेवलप किया गया है। उसके अलावा एक और ब्रीड है जिसको कहते हैं पॉलवर्थ, ये ऑस्ट्रेलिया में इसका नेटिव जो है क्या है, ऑस्ट्रेलिया है पॉलवर्थ का। ठीक है, उसके बाद इसको इंपोर्ट किया गया कहाँ, न्यूजीलैंड में, और अभी ये न्यूजीलैंड की भी बहुत अच्छी ब्रीड है, किसके लिए, मिल्क मटन दोनों के लिए। तो ये आपकी काफ़ी अच्छी ब्रीड है, कौन सी, पॉलवर्थ। भाई ये भी क्रॉस याद रखना, थोड़े पूछ लेते हैं, जैसे लिंकन ईव्स और सैक्सन मरीनो का क्रॉस है कौन, पॉलवर्थ। तो याद रहेगा भाई पॉलवर्थ कहाँ की है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड पास पास में ही तो है, तो ऑस्ट्रेलिया की जो ब्रीड है that is Polwarth. Loey is obtained from, भाई बताओ मुझे लोई क्या होता है और लोई को ऑब्टेन कहाँ से किया जाता है। So loey is obtained from, जल्दी से आंसर करो इसका।
गद्दी, लोही, भाकरवाल या फिर गुरेज। भाई गद्दी एक बड़ी अच्छी ब्रीड है। अच्छी का मेरा मतलब है हिमालयन रीजन्स में देखने को मिलेगी। हिमालयन में भी ऐसा नहीं कि हर जगह हिमालयन अरुणाचल प्रदेश ही चले जाओ, ऐसा भी नहीं, पर जम्मू कश्मीर हो गया और हिमाचल हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो यहाँ पे आपको थोड़ा देखने को मिलेगी। भाई पहाड़ों की एक खास बात है, जो यहाँ पे सीप की ब्रीड दिखती है ना, ये थोड़ा माइग्रेटरी होती है। कहने का मतलब है भाई जैसे हमारे उत्तराखंड में भी ऐसा होता है, क्या होता है कि भाई पहाड़ों में मस्त ब्रीड होती है, गर्मियों के टाइम पे सीप रहता है, पर कई बार ऐसा होता है कि जो टेम्परेचर होता है विंटर में वो एकदम एक्सट्रीम ठंड हो जाती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है, तो उस टाइम पे जो सीप होते हैं ये माइग्रेट कर जाते हैं थोड़ा सा नीचे की तरफ, फिर भी पहाड़ में ही रहते हैं पर नीचे वाले पहाड़ की तरफ जहाँ टेम्परेचर थोड़ा सही होगा वहाँ की तरफ ही माइग्रेट कर जाते हैं। ठीक है, कई बार इनके साथ जो इनको क्या करते हैं, जिनको रखते हैं वो इनको खुद माइग्रेट कराते हैं कि पहाड़ से नीचे की तरफ इन शीप्स को ले जाते हैं। तो गद्दी जो है आपकी एक ब्रीड है वो इस चीज़ के लिए थोड़ा सा जानी जाती है। बट लोही की बात करें तो लोही को ऑब्टेन किया जाता है किससे, भाकरवाल से। ठीक है, लोही आपका एक वूल है जिसको भाकरवाल से ऑब्टेन्ड किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपकी ये भी माइग्रेटरी ब्रीड ही है, तो ये भी आपकी क्या है, माइग्रेटरी ब्रीड है। भाई ठंडियों में एकदम पहाड़ पर, भाई कुछ सॉरी गर्मियों में पहाड़ के ऊपर ही है, बट बहुत ज़्यादा ठंड पड़ेगी तो थोड़ा सा नीचे की तरफ वैली की तरफ आ जाएगी। ठीक है, उसके अलावा भाई बहुत जगह आपको एक टर्म मिलने वाला है क्या, रोमन नोज। रोमन नोज मतलब कि जो इनकी नोज होती है ना वो थोड़ी सी इस तरह एक कर्व सा बनाती है, ऊपर की तरफ उठी होती है, जिसको हम बोलते हैं क्या, रोमन नोज जिसको कहा जाता है। और हमने ये बात कर ली कि भाई इसके क्या ऑब्टेन किया जाता है, इससे लोही जो है वो भाकरवाल से ऑब्टेन किया जाता है। ठीक है, चलो अब देखो ये तो आपको नॉर्थ और आपकी नॉर्थ रीजन की कुछ लिखी हुई है, सादर्न रीजन की लिखी है, ईस्टर्न रीजन की लिखी है। आपको हर एक ब्रीड का ऐसे रट्टा तो नहीं मारना, पर आपको क्या करना है, देखो कुछ इंपॉर्टेंट ब्रीड है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि भाकरवाल वगैरह क्या है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आपको इनके बारे में एक आइडिया लग गया फिर दो तीन एक्स्ट्रा ब्रीड्स जो हैं वो बच जाएंगे। ठीक है, उन ब्रीड का फिर आप रफली आइडिया रखोगे कि वो कौन सी जगह की है। ऐसे नहीं कि हर एक ब्रीड के बारे में पूरा डीप पड़ जाओगे, बट कुछ कुछ इंपॉर्टेंट ब्रीड है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा कुछ दो चार ही ब्रीड बचेंगी, बट आपको वो पता होना चाहिए कि दो चार ब्रीड है उनका एटलीस्ट लोकेशन क्या है, कहाँ देखने को मिलेगी, बस इतना आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो। Where is the Dorset breed of sheep is native to. हमने एक्सोटिक ब्रीड तो भाई देख लिया, अब हम बात कर रहे हैं किसकी, डोरसेट ब्रीड की। तो जल्दी से बताओ मुझे डोरसेट ब्रीड कहाँ का नेटिव होगा, यूनाइटेड स्टेट का, ऑस्ट्रेलिया का, यूनाइटेड किंगडम का या फिर स्पेन का। तो Dorset breed is native of कहाँ की है ये ब्रीड, यूनाइटेड किंगडम, इंग्लैंड की ब्रीड है ये। ठीक है, तो ये यहाँ पे जो आपको दिख रहा है this is Dorset breed.
This one is Dorset breed. इसके अलावा एक और ब्रीड यहाँ पे मेंशन करी गई है, ठीक है। डॉर्सेट ब्रीड के बारे में ऐसा कुछ खास मेंशन नहीं है, एक्सेप्ट इसके भाई फेस और इसके थोड़े लेग्स में जो है वूल नहीं होगा, बाकी पूरी बॉडी पे इसके वूल है, ठीक है। फिर भाई सफलोक एक और ब्रीड है जो कहाँ की है, ये ब्रीड भी जो है इंग्लैंड की ही है, अच्छा खासा मिल्क देती है ये ब्रीड, ठीक है। सफलोक पूरा माउथ और इसके जो लेग्स हैं ये ब्लैक कलर के देखने को मिलेंगे, तो काफ़ी अलग सा कलर है किसका, सफोल सफलोक का। चलो साउथ डाउन भी एक ब्रीड है भाई। साउथ डाउन देखो प्यारी सी ब्रीड दिख रही होगी, ठीक है, बट ये प्यारी सी ब्रीड बहुत ज़्यादा टाइम तक प्यारी नहीं रहने वाली, क्योंकि ये मीट पर्पज़ की ब्रीड है और ये आपकी जो साइज़ है इसका साइज़ जो है बहुत ज़्यादा छोटा देखने को मिलता है, ठीक है। काफ़ी छोटी ब्रीड है, इसकी लेग्स बहुत छोटे होते हैं तो हाइट भी बहुत कम होती है। उसके अलावा एक और ब्रीड है भाई चीवियट। भाई इसका चेहरा देखो काफ़ी ज़्यादा अलग दिख रहा होगा, इसके फेस और इसके लेग पे भी क्या होगा, वूल नहीं होगा, इसका चेहरा बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्ट दिखता है इसका अपीयरेंस। ये आपकी कहाँ की, ये इंग्लैंड और स्कॉटलैंड की ब्रीड है, ठीक है। इसका जो फेस है वो थोड़ा बहुत ज़्यादा अलग सा दिखता है, आपको दिख ही रहा होगा यहाँ पे, लग ही नहीं रहा कहीं से ये सीप होगा, ठीक है। तो ये है कौन सी ब्रीड, चेवियट ब्रीड। और फिर एक दो ब्रीड और बचती है, एक एग्जॉटिक ब्रीड यहाँ कंप्लीट हो जाएगी आपकी, एक बचती है कोरिडेल। भाई कोरिडेल जो है ये भी न्यूजीलैंड की ब्रीड है, ठीक है। Corriedale is breed of New Zealand, dual purpose की ब्रीड है। और ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि भाई लिंकन के रैम्स और मरीनो फीमेल से इसको डेवलप किया गया, ठीक है। कोरिडेल के अलावा भाई कराकुल बहुत इंपॉर्टेंट ब्रीड है, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि भाई कौन सी ब्रीड है जो पेल्ट पर्पज के लिए यूज करी जाती है। Now what is pelt, कौन एक्सप्लेन करेगा कि भाई पेल्ट होता क्या है, ठीक है। तुर्किस्तान की ये ब्रीड है कराकुल, ये दिख रही है ना आपको छोटी छोटी सी ब्रीड, ठीक है। तो जल्दी बताओ मुझे what is pelt, what do you understand by pelt, होता क्या है भाई आखिर ये पेल्ट। चलो भाई ये वाला क्वेश्चन भी आपसे काफ़ी ज़्यादा पूछ लेता है। क्वेश्चन कह रहा है कि भाई इनमें से अविकालीन स्ट्रेन के बारे में क्या सही बात है, है ना। कह रहा है which of the following statement is true about the Avikalin strain. कह रहे कि रेम्बो बुलेट और मरीनो का क्रॉस है, या रेम्बो बुलेट ये मलपुरा का क्रॉस है, या रेम्बो मरीनो या मलपुरा का क्रॉस है, या फिर रेम्बो बुलेट और डॉर्सेट का क्रॉस है। तो भाई किसका क्रॉस होगा आपका, अविकालीन। इसको डेवलप किया गया था C S W R I Avikanagar Rajasthan. Next slide में सब लिखा है, ठीक है। तो ये जो आपका क्रॉस है it is a cross of किसका भाई, रेम्बो बुलेट एंड मलपुरा का ये ये क्रॉस, ठीक है। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही रहेगा आपका, तो बी ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है, रेम्बो बुलेट और मलपुरा का ये क्या है, क्रॉस है। चलो देखो यहाँ पे लिखी हुई है आपकी ये क्या है, आपकी सिंथेटिक ब्रीड्स है, मतलब सिंथेटिक मतलब कि आर्टिफिशियल इन ब्रीड्स को बनाया हुआ है, दो अलग अलग चीज़ों, दो अलग अलग ब्रीड का क्रॉस करा के। तो यहाँ पे भाई इंपॉर्टेंट है आपका कि अविकालीन जो ब्रीड है कहाँ बनाई गई, C S W R I Central Sheep and Wool Research Institute Avikanagar Rajasthan में, ठीक है। रेम्बो बुलेट और मलपुरा का ये क्रॉस है। अभिवस्त्रा भी एक ब्रीड आपको देखने को मिले भी मिलेगी, ये भी वहीं पे बनाई गई थी, और ये आपका रेम्बो बुलेट और चौकला का क्रॉस है। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद करने हैं, ठीक है।
चलो अब कह रहे कि which of the following statement accurately describes the development of Hisardale breed. Similar type का क्वेश्चन एक पूछ लिया। अब हिसारडेल का नाम तो किसने नहीं सुना, बचपन से सुनते आ रहे, बचपन से नहीं तो फिर इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते भाई हिसारडेल क्या है। तो हिसारडेल कैसे बनाया जाता है, क्या ऑस्ट्रेलिया के मरीनो रैम्स और मिचरी ईव्स को क्रॉस करते हैं, या मरीनो रैम्स बीकानेरी ईव्स को क्रॉस करेंगे, या रेनबो बुलेट रैम्स या कोयम्बटूर ईव्स को क्रॉस करेंगे, या साउथ डॉन रैम्स और नीलगिरी ईव्स को क्रॉस करेंगे। तो भाई हिसारडेल सबको पता होना चाहिए, हिसार में ही आपकी ये ब्रीड रखी हुई है। हिसारडेल इसको बनाया गया था कहाँ गया हमारा Merino rams and Bikaneri ewes, ठीक है, Merino rams and Bikaneri ewes. Rams मतलब क्या हुए, जो मेल सीप होगा, और आपका फीमेल मतलब ईव, ठीक है। तो मरीनो के मेल थे और बीकानेरी क्या थी, फीमेल थी, तो इनका क्रॉस कराया और फिर बनाया क्या, हिसारडेल, उसके बाद बनाया गया। तो जो बी ऑप्शन है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो इसी वाली लिस्ट में एक और जोड़ देते हैं हिसारडेल, तो ये आपका हिसार में इसको डेवलप किया गया था, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के मरीनो रैम्स और बीकानेरी ईव्स का यहाँ पे क्रॉस कराया गया था। तो ये तीनों ब्रीड है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनके क्रॉस आपको पता होने चाहिए, कहाँ डेवलप हुई है, क्या इनका क्रॉस है, तो ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलो तो ये हिसारडेल की यहाँ पे बात करी हुई है आपका कि भाई मरीनो के रैम्स, मरीनो रैम था, बीकानेरी ईव्स था, और क्रॉस कराया और बना दिया यहाँ पे हिसारडेल। अब कह रहे कि भाई first clone sheep Dolly was created through which of these technique. कह रहे कि भाई डोली एक शीप था, ठीक है, डोली क्या था, वर्ल्ड का फर्स्ट क्लोन शीप था जिसको क्लोनिंग के थ्रू बनाया गया था। तो कह रहे कि कौन सी टेक्निक से बनाया गया था, gene transfer, germinal cell transfer, somatic cell transfer या नन ऑफ the above. देखो भाई डोली को बनाने के लिए क्या किया, ये रहा एक शीप, ये रहा दूसरा शीप। एक शीप के अडर, अडर मतलब अडर वही होता है ना जहाँ से वो मिल्क देता है, उसके अडर से एक सेल ले लिया, ये रहा भाई सेल, ये रहा सेल का न्यूक्लियस। और जो फीमेल शीप थी एक, इस फीमेल शीप का एक सेल ले लिया, क्या ले लिया, एग सेल, ठीक है। अब यहाँ पे मेल का स्पर्म यूज नहीं किया। जनरली क्या होता है भाई, मेल का स्पर्म आएगा, फीमेल गेमीट आएगा, फर्टिलाइज करेंगे, उसके बाद जाके ऑफस्प्रिंग बनेगा। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे फीमेल का एक तो लिया, ठीक है, बट यहाँ पे मेल का स्पर्म नहीं लिया। यहाँ पे क्या किया, किसी दूसरे शीप का अडर से एक सेल निकाल के ले लिया। अब इस सेल में क्या होगा, ये सेल होगा और इसका न्यूक्लियस, एक सेल में भी सेल होगा, उसका न्यूक्लियस होगा, ठीक है। अब यहाँ क्या किया गया, एक सेल का जो न्यूक्लियस है इसको हटा दिया और सिर्फ इसका साइटोप्लाज्म वाला पार्ट रख लिया, एक सेल का न्यूक्लियस को हटा दिया गया। इन दोनों सेल को आपस में क्या करा, फ्यूज करा दिया, इलेक्ट्रिक करंट वगैरह दिया और इनको आपस में करा दिया फ्यूज। फ्यूज कराने के बाद एक नया सेल बनेगा जिसमें आपका साइटोप्लाज्म वाला पार्ट इसका आ जाएगा और न्यूक्लियस जो है हमने इसका डाल दिया, ठीक है। अब ये आपका एक सेल था जिसकी वजह से धीरे धीरे क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा और बना देगा जायगोट, और जायगोट से बनता है एम्ब्रियो, एम्ब्रियो से आपका यहाँ पे क्या बन जाएगा, डोली शीप जो था वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो इसको सोमेटिक सेल ट्रांसफर आप इस चीज़ को कह सकते हो, या फिर न्यूक्लियर ट्रांसफर भी आप कह सकते हो।
ठीक है, क्योंकि भाई यहाँ पे न्यूक्लियस का ट्रांसफर किया गया है और उसके बाद जाके ये आपका एक सेल में न्यूक्लियस यहाँ पे डाला गया है, ठीक है। तो इसको न्यूक्लियर ट्रांसफर आप कह सकते हो या सोमेटिक सेल ट्रांसफर भी इसको आप कह सकते हो, क्योंकि भाई ये जो सेल था ये सोमेटिक सेल लिया गया है, ये ना कि गैमीट का सेल जो है वो लिया गया है, ठीक है। तो सी ऑप्शन is correct है यार, डोली का यहाँ पे ये होगा। तो वही चीज़ लिखी है भाई, यहाँ पे सेल लिया, हाँ, इनको फ्यूज कराया, उसका न्यूक्लियस आया, जायगोट बना, जायगोट से फिर फाइनली सीप बन गया। अब भाई देखो, जब इसको फ्यूज कराया उसके बाद एक सरोगेट मदर में डाला जाता है, फिर सरोगेट मदर ही तो उसको अपने वॉर्म में रखेगी और उसके बाद क्या होगा भाई, उसके बाद वो बर्थ देगी यहाँ पे किसको, डोली को, ठीक है। तो यहाँ पे बन चुका है डोली। अब बताओ फिर मुझे मरीनो ऑफ राजस्थान क्या होता है। भाई मरीनो हमने बोला कि सबसे बढ़िया ब्रीड है वर्ल्ड की, सबसे बढ़िया ब्रीड है कहाँ की, पूरी दुनिया की। कहाँ से ये डेवलप की गई है, स्पेन के अंदर, नेटिव है इसका स्पेन। ऐसी एक मरीनो है राजस्थान का, या फिर आप कह सकते हो मरीनो ऑफ इंडियन सीप, क्योंकि भाई इंडियन सीप के अंदर वूल का प्रोडक्शन इसका एकदम कमाल का है। तो पुगल <coughs> पुगल, चौकला, चेगू या फिर बीतल, इन चारों में से ये ब्रीड कौन सी होगी, ठीक है। तो भाई merino of Rajasthan is Chokla, ठीक है। चौकला जिस इसने बोला एकदम सही आंसर बोला, Chokla will be the right answer है, ठीक है। तो यहाँ पे चौकला जो है राइट आंसर जाएगा। तो ये रही यहाँ पे कौन सी चौकला ब्रीड, देख रहे हो ना कितना सारा वुल वुल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। This is Chokla sheep. देखो शीप में थोड़ी सी चीज़ें हैं, जैसे मैंने आपको एग्जॉटिक ब्रीड्स बताई, मैंने तो चलो थोड़ा सा फास्ट बताया, बट आप उसको एक बार ढंग से वापस देखोगे ना तो आपको उनके कैरेक्टर अलग दिखेंगे, आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि भाई डॉर्सेट थोड़ा ऐसे दिखता है, इसके कैरेक्टर ये हैं, चीवियट है भाई बहुत अलग सा दिख रहा है, इसके कैरेक्टर थोड़े से ऐसे हैं। तो थोड़ा सा आप इसको एक बार विजुलाइज करने का भी ट्राई करो, थोड़ा याद थोड़ा रिटेन जो है लंबे टाइम तक होता है। टॉलेस्ट शीप ब्रीड, भाई बताओ जल्दी से, आंध्र प्रदेश की ब्रीड है ये, it is a breed of Andhra Pradesh, ठीक है। तो साउथ इंडिया की ब्रीड है टॉलेस्ट जो शीप ब्रीड है, ठीक है। काफ़ी लंबी ब्रीड ये आपको देखने को मिलेगी। तो कौन सी होगी, जमुना परी, जमुआ नहीं जमुना परी, नीलोर, मारवाड़ी या फिर गुरेज, ठीक है। तो Nelore is the tallest breed, tallest breed of sheep, ठीक है। तो एक तो मांडिया होती है जो थोड़ा व्हाइट कलर की देखने को मिलती है, ये भी आपकी कर्नाटका की ब्रीड है, ठीक है। आपका स्पेशली किसके लिए, ये मटन पर्पस के लिए है। फिर बात करेंगे अपन नीलोर की, तो भाई देख रहे हो कितनी लंबी ब्रीड दिख रही है, ठीक है। अब ये मत समझ लेना कि आदमी से भी लंबी है, थोड़ा कैमरा का एंगल भी नीचे रखा हुआ है, ठीक है। हमारी जितनी हाइट की भी नहीं है, हमसे नीचे ही है, बट बाकी शीप के कंपेरिजन में इसकी हाइट जो है वो सबसे ज़्यादा है। तो it is tallest Indian breed. कहाँ की है, आंध्रा की। और इसको हमने बोला कि भाई टॉलेस्ट ब्रीड है ये शीप की, कौन, नीलोर। बताओ which breed is known as city goat, कौन सी ऐसी गोट है जिसको हम सिटी गोट भी कह सकते हैं, शहरों वाली बकरी है ये। गद्दी, बारबेरी, कश्मीरी या फिर माल, या फिर क्या मालबरी।
चलो जल्दी बताओ, गद्दी है, बारबेरी है, कश्मीरी है या फिर मलाबरी? तो इस गोट की भाई खास बात है एक तो ये भी है, इसका जो कलर देखने को मिल रहा है थोड़ा सा, है ना, वाइट कलर का है, इसमें थोड़े ब्राउन पेचेस यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो बारबरी को हम कहते हैं भाई, क्योंकि ये यूपी हो गया, दिल्ली हो गया, है ना, हरियाणा वगैरह हो गए, वहाँ थोड़ा अर्बन एरिया में आपको थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। थोड़ा छोटा कॉम्पैक्ट साइज है, इस वजह से भी इसको थोड़ा शहर में रहने से फ़ायदा मिलता है। तो Barbari is the right answer है, ठीक है। तो बारबरी के बारे में भाई क्या पता होना चाहिए कि अर्बन एरिया शहरों में देखने को मिलेगी। उसके अलावा हमने मिल्क और मीट डुअल पर्पस तो ये है ही है, ठीक है। उसके अलावा क्या बोला भाई, वाइट कलर की ब्रीड है जिसमें लाइट ब्राउन पैचेस आपको देखने को मिलेंगे और जनरली एक से लेकर डेढ़ किलो मिल्क ये एक दिन के अंदर दे सकती है, ठीक है। और एक साल के अंदर ये दो बार क्या कर सकती है, दो बार बर्थ भी दे सकती है। In which state Jamunapari goats are primarily found? कह रहा है कि भाई जमुनापरी नाम की जो गोट है वो कौन से स्टेट में ज़्यादा देखने को मिलती है। भाई हर एक ब्रीड का नेटिव जरूर याद करके जाना कि भाई कहाँ की ब्रीड है, ऑस्ट्रेलिया में मिलेगी कि राजस्थान में मिलेगी, ठीक है, आंध्र प्रदेश में मिलेगी कि कहाँ मिलेगी, सब याद करके जाना है। चलो भाई बताओ भाई, जमुनापरी की अगर हम बात करें तो भाई जमुनापरी एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्रीड है जो आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी कहाँ, उत्तर प्रदेश में, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ सकता है। तो भाई जमुनापरी आपको कहाँ सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी, ठीक है। थोड़ा थोड़ा आपको ये अपनी पुरानी वाली बारबरी जैसा ही थोड़ा थोड़ा सा देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसकी खास बात है इसका जो माउथ है, ये इसका देख रहे हो थोड़ा सा जो इसका चेहरा है ये थोड़ा सा क्या है, पैरट शेप, थोड़ा सा पैरट शेप इसका माउथ आपको माउथ अपीयरेंस देखने को मिलता है, ठीक है। उसके अलावा इसका मिल्क प्रोडक्शन भी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिलता है, दो से ढाई किलो तक मिल्क पर डे ये दे सकती है, ठीक। तो बात जमुनापरी थोड़ा ध्यान में रखना, उत्तर प्रदेश में ये फाइंड करी जाती है। चलो भाई ये क्वेश्चन तो आसान से आपके AFO का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि which of the following breed is known as milk queen of goat. भाई मिल्क प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है इस ब्रीड का, इसलिए इसको क्या कहते हैं, मिल्क क्वीन ऑफ गॉड। भाई ये जो ब्रीड है ये आपको देखने को मिलती है स्विट्जरलैंड के अंदर। बता दो फिर जल्दी से कहाँ की है ये ब्रीड, क्या देखने को मिलेगी, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी बताओ मुझे, इसका आंसर करो, ठीक है। ये तो सबको पता होगा भाई, सानेन, अंगूरा, एल्पाइन या फिर लैंड्रेस। भाई सानेन जो ब्रीड है उसी को हम कहते हैं क्या, मिल्क क्वीन ऑफ गॉड। तो एक तो देखो यहाँ पे कुछ अब एग्जॉटिक ब्रीड्स हैं गॉड की, एग्जॉटिक मतलब जो फॉरेन की ब्रीड है। तो आपकी जैसे एंजेलो न्यूबियन गॉड है जो अफ्रीका की है, ठीक है। अब देखो एक वर्ड लिखा है एरिस्टोक्रेटिक अपीयरेंस। भाई एरिस्टोक्रेटिक थोड़े से वो होते हैं, आपने जैसे टीवी पे देखा होगा कभी कभी क्या होता है, सुपर मॉडल्स देखे होंगे, भाई उनका चेहरा इस तरीके से होता है एकदम, एकदम वी शेप से एक बन रहा होता है, ठीक है, थोड़ा स्टाइलिश सा चेहरा होता है, तो थोड़ा सा वैसे ही चेहरा आपको इसका देखने को मिलता है कि इसका एंग्लो न्यूबियन गोट का, तो उसी को हम बोलते हैं क्या, अरिस्टोक्रेटिक अपीयरेंस, ठीक है। मीट मिल्क दोनों के लिए ये यूज होगी। बाकी भाई सानेन देखो, अब ये पीछे दिख रहा है ना, यहाँ पे स्विट्जरलैंड ही होगा, थोड़ा हिली एरिया है, इतना प्यारी सी जगह है, तो सानेन आपको वहीं देखने को मिलेगी। और मिल्क प्रोडक्शन इसका क्या है भाई, बहुत ज़्यादा है, दो से लेके पाँच के जी पर डे तक ये मिल्क दे सकती है। अभी तक हम सिर्फ एक से डेढ़ के जी की बात कर रहे थे, यहाँ पे डबल भी नहीं ट्रिपल के आसपास मिल्क प्रोडक्शन चला जाएगा, ठीक है। तो this is Saanen. Saanen के अलावा यहाँ पे कुछ अदर ब्रीड्स भी है, जैसे कि भाई एल्पाइन है, ये फ्रांस के पहाड़ों में देखने को मिलेगी। अंगूरा ब्रीड है भाई, मोहेर एक बहुत स्पेशल है जो अंगूरा ब्रीड के हेयर से लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अंगूरा ब्रीड और मोहेर इंपॉर्टेंट है। बोर भी एक ब्रीड है जो साउथ अफ्रीका की है, न्यूबियन एक ब्रीड है, और फिर टो, टोगनबर्ग भी आपकी जो है स्विट्जरलैंड के। तो ये आपकी अदर एग्जॉटिक ब्रीड्स यहाँ पे है जिनके बारे में आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। एक क्वेश्चन बस और बता दो, आसान सा क्वेश्चन है कि भाई which what physical characteristic is commonly found in Beetal male goats, ठीक है। ये कह रहा है कि भाई ये जो गोट है इसके मेल में एक बड़ा खास कैरेक्टर है, तो वो क्या होगा, इसके कान लंबे हैं, इसके पास हॉर्न्स हैं, इसके हॉर्न थोड़े अलग हैं, इसके पास बियर्ड है, या फिर इसके लेग्स जो हैं वो बड़े छोटे छोटे हैं। तो भाई बीतल आप सबको पता है कि क्या है इसके पास, इसके पास बियर्ड है, ठीक है। क्या है बीतल के पास, इसके पास बियर्ड है। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं soil science. भाई soil science में मैंने आपको कहा था कि हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले मिनरल न्यूट्रिशन। क्यों स्टार्ट करेंगे? क्योंकि आपके एग्जाम में आएगा ये सबसे ज़्यादा। कोई भी स्टेट का एग्जाम उठाओ, मिनरल न्यूट्रिशन के क्वेश्चन जनरली सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो मिनरल न्यूट्रिशन स्टार्ट करते हैं। अब मुझे ये मत कहना कि अब आपको नहीं पता कि हैवी मेटल क्या होता है, बिल्कुल पता है, तो जल्दी बताओ कि what is heavy metal. देखो सबसे पहले आपको टर्म्स पता होने चाहिए कि भाई बेनिफिशियल एलिमेंट क्या है। तो बेनिफिशियल एलिमेंट की डेफिनेशन आती है कि भाई ये वो एलिमेंट होते हैं जो प्लांट्स को फ़ायदा जरूर पहुंचाते हैं, बट अगर नहीं मिलेंगे फिर भी उनका काम चल जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल मैं बता दे रहा हूँ, ना को सीसे, ना को सीसे, sodium, cobalt, silicon and silicon, ठीक है, ये हो गए आपके। इसके अलावा वैंडियम भी इसमें आ जाता है। एल्युमिनियम कभी कभी कंसीडर कर लेते हैं, बट ऑप्शन के हिसाब से जाना, अगर ऑप्शन में ये सब दिए हैं तो एल्युमिनियम आपका आंसर नहीं जाएगा। अगर बाई चांस ये सब नहीं दिए हैं, जो कि बहुत रेयर चांस है, फिर एल्युमिनियम भी आप मान सकते हो। जनरली अब एल्युमिनियम को नहीं मानते, ठीक है। तो बेनिफिशियल एलिमेंट पता होना चाहिए आपको। फिर एक होते हैं फंक्शनल फंक्शनल एलिमेंट, ठीक है, फंक्शनल न्यूट्रिएंट जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, फंक्शनल न्यूट्रिएंट। तो फंक्शनल न्यूट्रिएंट टर्म जो है ये निकोलस ने दिया था। तो ये बहुत क्वेश्चन आता है कि फंक्शनल न्यूट्रिएंट टर्म किसने दिया था, मतलब ये वो एलिमेंट है जो प्लांट के मेटाबॉलिज्म में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करता है, उसको हम बोलते हैं फंक्शनल एलिमेंट, ठीक है। हो सकता है वो इसेंशियल हो, हो सकता है वो इसेंशियल ना हो, पर उसके मेटाबॉलिज्म में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करता है, तो ये निकोलस ने दिया था। उसके अलावा आता है एक हैवी मेटल क्या होता है। भाई हैवी मेटल वो एलिमेंट्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर होता है पाँच से ज़्यादा, सॉरी जिनकी स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी या डेंसिटी आप थोड़ा सिमिलर समझ सकते हो कि भाई स्पेसिफिक ग्रेविटी कुछ नहीं है, डेंसिटी का रेशियो होता है। तो आपका इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी पाँच से ज़्यादा है और एटॉमिक नंबर जो है वो बीस से ज़्यादा होगा, तो उसको हम बोल देंगे क्या, हैवी मेटल बोल देंगे। तो भाई बेनिफिशियल एलिमेंट, फंक्शनल न्यूट्रिएंट और आपका क्या हो गया, हैवी मेटल, ये तीनों टर्म आपको पता होने चाहिए। बताओ प्लांट के ड्राई मैटर का कंपोजिशन पूछा है इन्होंने, वो भी किसका, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। तो भाई प्लांट के अंदर कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन पूछ लिया। टोटल होते हैं प्लांट को जो इसेंशियल एलिमेंट होते हैं वो चाहिए होते हैं सत्रह। सत्रह में सी एच ओ हो अलग कर दो, उसके बाद आप बाकी बचे हुए कितने फोर्टीन उनको अलग कर दो, ठीक। ये होते हैं आपके बेसिक एलिमेंट जिनको हम कहते हैं carbon, hydrogen and oxygen. Maximum plant की बॉडी इन तीनों से ही तो बनी होती है। तो बताओ भाई सत्तर से पचहत्तर परसेंट, अस्सी से पिचासी, नब्बे से पचानवे या पचानवे से सौ परसेंट, क्या आंसर यहाँ पे जाएगा? पैंतालीस परसेंट तक देखने को मिलेगा कार्बन, ठीक है, फाइव टू सिक्स परसेंट देखने को मिलेगा हाइड्रोजन, और आपको रफली पैंतालीस परसेंट ही देखने को मिलता है क्या, ऑक्सीजन। तो नब्बे से पचानवे परसेंट, ठीक है, फिर से देख लो भाई, नब्बे से लेकर पचानवे परसेंट आपके सिर्फ ये तीन एलिमेंट्स ही होंगे, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो जिसने भी सी ऑप्शन किया बिल्कुल सही किया है आपने, ठीक है। उसके अलावा बाकी बचे चौदह परसेंट वो आपके सिर्फ पाँच छः परसेंट ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे जाएगा एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर। चलो जल्दी से जल्दी से बताओ भाई, अगर आप मिनरल न्यूट्रिएंट पढ़ने जा रहे हो तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि भाई इसेंशियल एलिमेंट क्या है, क्योंकि भाई सारी कहानी इनके ही आगे पीछे तो घूम रही है कि भाई ये एलिमेंट है किस फॉर्म में एब्जॉर्ब होगा, ये एलिमेंट है आपका प्लांट में मोबाइल है कि नहीं है, भाई ये एलिमेंट है फंक्शन क्या है, इसकी डेफिशिएंसी क्या है। तो इस टाइप से क्वेश्चन तो सारे आते हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या पता करनी है कि भाई इसेंशियल एलिमेंट्स कितने हैं। There are seventeen essential element, जिसमें मैंने आपको बोला तीन को आप कर दो अलग, कौन कौन से, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, और ये तीनों ही प्लांट का मेजर कंस्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, ठीक है। बाकी के बचे चौदह एलिमेंट्स को आप डिवाइड करोगे किसमें, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। माइक्रो को भी आप कर लो चाहो तो प्राइमरी न्यूट्रिएंट में, प्राइमरी में आ गई एन पी के, और आगे दूसरे सेकेंडरी, सेकेंडरी में आ जाते हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड सल्फर, ठीक। कितने हो गए भाई, तीन वो हो गए, चार पाँच छः सात आठ नौ एलिमेंट आपके यहाँ पे कंप्लीट। माइक्रो की बात करते हैं तो इसमें ऊपर हम लिख लेंगे कटायंस जितने भी होते हैं, iron, copper, manganese, zinc and nickel, ठीक है। कितने हो गए थे यहाँ पे, नौ हो गए थे, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, फोर्टीन एलिमेंट्स हो गए। बचे कितने, तीन एलिमेंट्स अभी बच रहे हैं, तो वो तीन एलिमेंट हो गए आपके मोलिब्डेनम, बोरोन एंड क्लोरीन।
ठीक है, ओके, कोई डाउट यहाँ पे कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। अब मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि भाई चलो यहाँ पे पूछा क्या इनमें से कौन कौन से एन आयन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होंगे, तो एन आयन आपके चाहने वाले हैं कौन कौन से, क्लोरीन और मोलिब्डेनम, ठीक है, बोरॉन भी दिया, तीनों ही दिए हुए हैं, तो तीनों यहाँ पे जो है आपका राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है, third option will be right answer. But यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान दो, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई इन न्यूट्रिएंट्स का अपटेक किस फॉर्म में होगा, ठीक है, क्या पूछा, इस न्यूट्रिएंट का अपटेक किस फॉर्म में होगा, मतलब अनायन फॉर्म में जो जो अपटेक होते हैं मैं उनका बता दे रहा हूँ आपको। नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन वही आपका अनायन कटायन दोनों फॉर्म में एब्जॉर्ब होगा। कटायन अनायन के केस में नाइट्रेट और कटायन के केस में अमोनियम आयन। फास्फोरस आपका ये भी अनायन फॉर्म में आपका अपटेक किया जाता है, तो दो एलिमेंट तो ऊपर हो गए, बाकी तीनों आपके क्या है, अनायन है, तो ये आपके तीनों क्या है, अनायनिक फॉर्म में ही अपटेक किए जाएंगे। इसके अलावा बाकी सारे भाई पॉजिटिव फॉर्म आपके कटायंस होते हैं। ठीक है, तो एक बेसिक बातें ध्यान में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें। चलो भाई, हाँ अभी मैंने आगे फॉर्म भी लिखी हुई है कि भाई कौन सा एलिमेंट किस फॉर्म में अपटेक होता है, आएंगे उस क्वेश्चन पे भी। अब मुझे जल्दी से बताओ कि भाई कौन से एलिमेंट किस साइंटिस्ट ने किया हुआ है डिस्कवर। बोरॉन को किसने डिस्कवर किया, मोलिब्डेनम को किसने डिस्कवर किया, मैग्नीज को किसने डिस्कवर किया और जिंक को किसने डिस्कवर किया। ठीक है, बताओ भाई। बोरॉन की अगर हम बात करते हैं तो बोरॉन को डिस्कवर किया था किसने, के वारिंगटन ने। ठीक, मोलिब्डेनम की अगर हम बात करते हैं तो मोलिब्डेनम को किया था discover one and only Arnon and Stout. Manganese की बात करेंगे तो जे एस मैकहार्ग और जिंक की बात करेंगे तो समर एंड लिपमैन ने यहाँ पे इनको डिस्कवर किया था। तो आंसर के अकॉर्डिंग हम चले जाएंगे किसके साथ, D C A B. D C A B is your fourth option, है ना भाई। तो डी आंसर यहाँ पे आपका चला जाएगा। तो ये रहा भाई टेबल, चुपचाप याद कर लेना। थोड़ा सा आसान देखो यहाँ पे क्या हो जाता है कि भाई नाइट्रोजन, चलो नाइट्रोजन का थोड़ा ध्यान कर लेना, कार्बन और नाइट्रोजन का थोड़ा अलग है जो ध्यान कर लेना है आपको, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें आपका तो नाइट्रोजन के बाद क्या आता है भाई, फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ठीक है, सल्फर। तो आपका फास्फोरस, पोटेशियम हो गया आपका, ठीक है, कैल्शियम भी हो गया आपका और मैग्नीशियम भी हो गया। तो इन सबके हैं सी स्प्रेंजल, ठीक है, फास्फोरस के भी, पोटेशियम के भी आपके, इन सबके क्या कौन है, सी स्प्रेंजल। भाई बचा सल्फर, सल्फर का एस से ही स्टार्ट हो रहा है, सैचन नॉब। क्लोरीन के ब्रॉयर हैं, जॉनसन है, स्टाउट है, ठीक है, देख लेना। आयरन का वेरी इंपॉर्टेंट, आयरन के बारे में सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है ना, कोई डाउट नहीं। आयरन के कौन है, ईग्रीज है। मैं इसलिए पढ़ दे रहा हूँ क्योंकि याद करने वाली चीज़ें पढ़ के एक बार सुन लो, थोड़ा याद करना आसान होता है। बोरॉन का भी हमने क्वेश्चन में देखा के वारिंगटन, मैग्नीज का एम एन है, यहाँ पे एम सी है, मैकहार्ग है कौन, मैग्नीज। जिंक की बात करेंगे तो भाई याद करो समर एंड लिपमैन, ठीक है, समर एंड लिपमैन ने दिया था जिंक। कॉपर यहाँ पे दिया था समर लिपमैन एंड मैकिनी, ठीक है, मैकिनी थे और जुड़ गए कॉपर के नाम पे। Molybdenum one and only Arnon and Stout. और निकल का भी भाई बहुत इंपॉर्टेंट होगा, निकल क्यों? क्योंकि भाई देखो सारे एलिमेंट नाइनटीन थर्टी नाइन से पहले पहले आए हुए हैं। जब इसेंशियलिटी क्राइटेरिया दिया गया था उस टाइम पे सोलह एलिमेंट थे। कब दिया था? नाइनटीन थर्टी नाइन में दिया गया था essentiality criteria Arnon and Stout के द्वारा। उसके बाद सिर्फ एक एलिमेंट ऐड किया गया जिसका नाम है क्या? निकल। ये ब्राउन, वेल्च एंड केरी ने इस एलिमेंट को दिया नाइनटीन एट्टी सेवन के अंदर। ठीक है, तो लेटेस्ट एलिमेंट कौन सा है? निकल है। ब्राउन, वेल्च एंड केरी ने ये एलिमेंट दिया था। तो ये टेबल थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान रखना, और निकल का स्पेशली ईयर भी जो है आपको बड़े अच्छे से ध्यान जो है वो रखना होगा। ठीक है, चलो भाई बताओ, कह रहे हैं कि in which form is boron absorbed by plant. Boron को प्लांट किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करेगा? देखो कटायंस का आसान है, कटायंस में जनरली प्लस टू की फॉर्म में वो एब्जॉर्ब कर लेता है। सोडियम और पोटेशियम अगर हटा दें, सोडियम पोटेशियम प्लस वन की फॉर्म में जाते हैं, बाकी ज़्यादातर कटायन आपके प्लस टू की फॉर्म में प्लांट जो है वो क्या करेगा? अपटेक करेगा। ठीक, बट अनायंस का थोड़ा अलग ही रोल है। अनायंस कहते हैं हमें थोड़ा सा अलग दिखना है, ठीक है, वरना फ़ायदा क्या हुआ नेगेटिव चार्ज का। तो भाई अनायंस में मैंने आपको बोला नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, उसके अलावा बोला कौन से थे? Molybdenum, boron and chlorine. तो भाई अनायंस का खेल थोड़ा सा अलग है, ये थोड़ा अलग फॉर्म में अपटेक किए जाते हैं। अभी हम बात कर रहे हैं बोरोन की। तो भाई बोरोन हमेशा याद रखना, सबसे ज़्यादा जो बोरोन अपटेक किया जाता है वो आपका किया जाता है बोरिक एसिड की फॉर्म में। कौन अपटेक करेगा इसको? प्लांट अपटेक कर रहा है, सॉइल से अपटेक कर रहा है। तो भाई पूछ रहे कि सॉइल से कौन सी फॉर्म में बोरोन की प्लांट सबसे ज़्यादा उसको अपटेक कर लेगा। तो भाई H three B O three is known as boric acid. ठीक है, तो बोरिक एसिड यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। बट इसके अलावा अगर आप इससे एक हाइड्रोजन रिमूव कर दो, तीन हाइड्रोजन थे, दो हाइड्रोजन लगा दूं मैं, तो एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। This is known as borate. तो प्लांट बोरोन को दो फॉर्म में एब्जॉर्ब करेगा, एक बोरिक एसिड, दूसरा बोरेट की फॉर्म में। ऐसे ही कुछ आपको फॉस्फोरस के साथ भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो फॉस्फोरस में आएंगे हम बाद में कभी, पर यहाँ पे सी आंसर जिसने किया एकदम सही आंसर दिया है। अच्छा ठीक है, तो एक बार के लिए पहले ये देख लो, फिर आते हैं हम पीछे। तो जो अनायन है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। भाई नाइट्रोजन की बात करें तो ये कटायन और अनायन दोनों फॉर्म में अपटेक हो जाएगा आपका, अमोनियम और नाइट्रेट की फॉर्म में। फॉस्फोरस भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, चुपचाप लिख देना H three P O four अगर दिमाग से उतर रहा हो, H three P O four लिखना है और ये हाइड्रोजन कम कर दो। जैसे एक हाइड्रोजन मैं हटा दूं तो एक नेगेटिव चार्ज आएगा, फिर एक हाइड्रोजन और हटा दूं तो एक और नेगेटिव चार्ज आएगा, एक हाइड्रोजन और हटा दूं तो एक और नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। ठीक है, तो जो दो दो बीच में दिख रहे हैं ना आपको, ये H two P O four minus and H P O four two minus, ये दोनों हैं जो फॉस्फोरस की अपटेक फॉर्म है। ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। न्यूट्रल पी एच के आसपास आपको देखने को मिलेगा साढ़े छः से साढ़े सात, बहुत इंपॉर्टेंट है फॉस्फोरस की, इसकी अवेलेबिलिटी से बड़े क्वेश्चन बनते हैं और पूछते भी हैं।
सल्फर का है भाई सल्फेट, मतलब सल्फर की ऑक्सीडाइज ऑक्सीडाइज फॉर्म है ये, क्योंकि होने के लिए तो भाई एच टू एस फॉर्म में भी अपटेक कर सकता था, पर भाई एच टू एस इसका क्या है, रिड्यूस्ड फॉर्म है, तो ये एच टू एस में नहीं करता, ये सल्फर ऑक्सीडाइज फॉर्म सल्फेट की फॉर्म में क्या करेगा, प्लांट अपटेक करेगा। बोरिक एसिड एंड बोरेट मैंने आपको बता दिया, यहाँ भी हाइड्रोजन वाला खेल है, एक हाइड्रोजन हटाना है, नेगेटिव चार्ज लगाना है। मॉलिब्डेनम का भाई याद रखना M O O four two minus, ठीक है, मॉलिब्डेट यहाँ पे हो गया, और आपका carbon mostly C O two की फॉर्म में लीफ से लिया जाता है। चलो एक क्वेश्चन में फोटोसिंथेसिस का यहीं पे पूछता हूँ, जो प्लांट ऑक्सीजन को रिलीज करता है वो ऑक्सीजन कहाँ से आता है, कार्बन डाइऑक्साइड से आता है या किसी और एलिमेंट से आता है? तो ये मुझे एक बार क्वेश्चन बताओ, जो प्लांट ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, जिस ऑक्सीजन को हम इनहेल कर रहे हैं, वो कहाँ से आता है, कौन से एलिमेंट से आता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका जल्दी से कमेंट करो और आंसर करो। और ये थे आज के लिए क्वेश्चन। अब मैंने आपको क्या बोला, अब हमारा कहाँ जाने वाला है फोकस, हमारा फोकस बढ़ेगा हॉर्टिकल्चर। तो अब आपको हॉर्टिकल्चर में क्या पढ़ना है, एक तो आपको सिंपल से पढ़ना है किंग क्वीन क्या होते हैं, और एक आपको पढ़ना है सिस्टम ऑफ लेआउट, ठीक है। इसके अलावा एक दो टॉपिक और ऐड कर लेंगे बाद में। तो एक तो ये आपको पढ़ के आना है, ठीक। उसके बाद अपन प्लांट ब्रीडिंग को अपन वापस से करते हैं कंटिन्यू, प्लांट ब्रीडिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। प्लांट ब्रीडिंग का देखते हैं और प्लांट ब्रीडिंग भी हम लोग स्टार्ट कर देंगे। और फिर soil science में तो मैं आपको ऑलरेडी फिर से बता रहा हूँ भाई, प्लांट ब्रीडिंग का चलो मैं आपको सेशन में बताऊंगा, बट soil science में बता रहा हूँ मिनरल न्यूट्रिशन चल रहा है, उसको आगे आपको कंटिन्यू करके चलना है। अभी हम बात करेंगे, अच्छा एक क्वेश्चन I think रह गया है, अभी हम बात करेंगे कि भाई मोबिलिटी वगैरह के रिगार्डिंग, एक क्वेश्चन था आपका मोबिलिटी के रिगार्डिंग। चलो ये क्वेश्चन तो आप ही मुझे आंसर बता दो, ठीक है। मैं आपको नेक्स्ट वाली उसमें क्वेश्चन ये बताऊंगा। आसान से क्वेश्चन है, कह रहे कि भाई सॉइल के अंदर कौन सा एलिमेंट बहुत ज़्यादा मोबाइल देखने को मिलेगा? भाई प्लांट एंड सॉइल, प्लांट के अंदर एलिमेंट का मूवमेंट थोड़ा अलग है और सॉइल के अंदर एलिमेंट का मूवमेंट थोड़ा अलग है। और यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट भी है जिससे आप बड़े आराम से समझ सकते हो, स्पेशली सॉइल के अंदर जो मूवमेंट की हम बात करते हैं। तो भाई फॉस्फेट और क्लोराइड का क्या होगा, या <coughs> अमोनियम मैग्नीशियम का होगा, नाइट्रेट सल्फेट का होगा, या कैल्शियम और पोटेशियम का होगा। तो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है सॉइल में रिगार्डिंग कि सॉइल के अंदर मूवमेंट कैसा होता है न्यूट्रिएंट का, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम पे मैं सबसे पहला क्वेश्चन ये रखूंगा। तो नेक्स्ट टाइम के लिए आप सॉइल में सबसे पहले पढ़ के आओगे मोबिलिटी। soil science के लिए अगर मैं बताऊं मोबिलिटी प्लांट के अंदर भी और सॉइल के अंदर भी। उसके बाद मोबिलिटी हो गया आपका, ठीक है। और फिर आप function and deficiency symptoms, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, कुछ ज़्यादा नहीं है ये, ठीक है। आप सीक्वेंस में चलोगे, पहले क्या दिया उसके बाद क्या दिया, इसी सीक्वेंस में चलना, ठीक है, क्योंकि हम इसी में कवर करेंगे। लगता है कि भाई पोटेशियम तक बहुत हो गया तो चलो इसको बाद में कर लेंगे, पर होगा नहीं बहुत। आप कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर ये सब भी पढ़ के आना, ठीक है भाई। तो नेक्स्ट क्लास में फिर हम यहाँ से करेंगे आगे कंटिन्यू, और बाकी फिर अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट रिविजन क्लास में, तो फिर जुड़े रहें हमारे साथ। Thank you so much.